हाय फैमिली, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं बताती हूँ कि new born baby ki malish कैसे करनी है। हालांकि मेरा बच्चा तो फोर्थ महीने में है, फोर्थ मंथ का है, तो बात तो वही है, वैसे ही मसाज मैं करती आई हूँ जैसे अभी हो रही है। तो उसको पहले पीठों पे, पीठ पे ऐसे मसाज करेंगे, फिर उसके बाद पैरों पर ऐसे पे, पैर पे आप उसको उल्टा लेटा कर ही करें मालिश। ऐसे पैर को सीधा मोड़ें, फिर उसके पैर के तलवों को ऊपर की तरफ मालिश करें और फिर दूसरे पैर को भी सेम इसी तरह ही राउंड राउंड में घुमा के सीधा मालिश करें और फिर उसके तलवों को भी मालिश करें। अब इसके दोनों पैरों को हम जोड़ेंगे और जोड़ के हम सीधे करेंगे और फिर मालिश करेंगे। मालिश ऐसे नीचे की तरफ होगा और इसके पैर के तलों को ऊपर की तरफ फिर मालिश करेंगे हम। इससे पैर बहुत ही जल्दी सीधे होते हैं और मजबूत होते हैं। अब हम आएंगे आगे की तरफ। आगे की तरफ हम मालिश करने के लिए बच्चे के ऊपर थोड़ा सा पाउडर गिराएंगे। पाउडर को गिराने के बाद पूरे मिलाएंगे अच्छे से। उसके बाद हम उनके हाथों पर मालिश करेंगे, ऐसे ऊपर नीचे की तरफ ऐसे रगड़े, हल्का सा रब करेंगे। और याद रहे कि मालिश जो है बहुत ही तेज़ हाथों से ना करें और दबाव के साथ ना करें, उसका प्रेशर बहुत ही हल्का होना चाहिए। प्रेशर हल्का होगा तो बच्चे को थोड़ा तकलीफ़ भी नहीं होगा और उसका जो शरीर का थकान है वो भी जल्दी मिट जाएगा। ऐसे मालिश शोल्डर को भी मालिश, शोल्डर से मालिश करते हुए उसके हाथों को नीचे ऐसे खींचेंगे और फिर उसके फेस पे आएंगे। फेस के जो अपर लिप्स है और लिप्स के जो नीचे का पार्ट है या चिन, उसको ऐसे आ, सही करेंगे। इससे होठ क्या है कि बढ़ते नहीं हैं, बड़े नहीं होते और जो ग्रोथ है वो सही रहेगी। ऐसे नाक की हड्डियों को ऐसे ऊपर की तरफ उठाएं ताकि नाक जैसे होती है नाक बैठ जाती है तो वो बैठेगी नहीं। अब आएंगे इसके हाथ की गदेरियों की तरफ। हाथ की मालिश करने के बाद उसके हाथ का ऐसे क्रॉस में हल्का सा प्रेशर देंगे, बहुत तेज़ नहीं, इससे बच्चे की हड्डियाँ बहुत ही कमज़ोर होती हैं इसलिए बहुत तेज़ प्रेशर नहीं देंगे, हल्के हाथों से बस इसको ऐसे करने से इसकी चेस्ट बहुत ही मज़बूत हो जाएंगे। और ऊपर ऐसे हाथों को मालिश करने के बाद उसे ऊपर की तरफ करेंगे जिससे कि बच्चे की लंबाई बढ़ेगी। हाँ, ऐसे आप कम से कम दो से तीन बार चार बार आप कर सकते हैं जब तक आपका बच्चा कंफर्टेबल हो। बहुत ही कंफर्टेबल हो या पाँच पाँच बार ही करें, उससे ज़्यादा ना करें। फिर आएंगे उसके पैर पे, पैर को क्रॉस करेंगे। पैर को क्रॉस करने के बाद हम फिर हाथ और पैर को क्रॉस करके उसे मसाज करेंगे, प्रेशर देंगे और खींचेंगे। फिर दोनों पैर को अब इस, इस वाले हाथ को इस वाले पैर को करेंगे। फिर हम आएंगे अब इसके baby के पैर को फिर से हम ऊपर की तरफ़ ऐसे सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद इसके पैर को माथे तक ले जाएँगे। इसके देखिए ऐसे ऐसे करने से पेट में बच्चे को जो गैस की समस्या होती है वो नहीं होगी। इससे गैस की समस्या बच्चों को कभी नहीं होती है। फिर बच्चों को हम ऐसे ऊँचे ऊपर हवा में उठा लेंगे ताकि बच्चे का डर ख़त्म हो।